हमारे करीबी सहयोग को और व्यपक बनाने के लिए मैं कुछ सुझाव आपके सामने रखना चाहूंगा पहला है स्पेस के ख्षेत्र में सहयोग हम ब्रिक्स सैट्रिलाइट कॉंस्टिलेशन पर पहले से काम कर रहे हैं एक कदम आगे बढ़ाती हुए हम ब्रिक्स स्पेस एक्स्प्लोरेशन कॉंसोरियम बनाने पर विचार कर सकते हैं इसके अंतरगत हम स्पेस रिसर्च वेधर मॉनिटरिंग जैसे ख्षेत्रों में ग्लोबल गुड के लिए काम कर सकते हैं मेरा दूसरा सुझाव है शिक्षा, स्किल डेवलप्मेंट और टेक्नोलोजी में सहयोग ब्रिक्स को एक फ्यूचर रेडी और रेलेशन बनाने के लिए हमें अपनी सुसाइटीज को फ्यूचर रेडी बनाना होगा इसमें टेक्नोलोजी की एहम भूमिक रहेगी भारत में हमने दूर सुदूर तथा ग्रामिन शेत्रों के बच्चों और उनके तक सिक्षा पहुचाने के लिए दिक्षा यानि डिजिटल इंफ्रासेक्टर फर नौलेज शेरिंग प्लेटफर्म बनाया है साथी स्कूल के विद्यार्थों के बीच इनोवेशन को बढ़ावा देने के लिए हमने देश भर में दस हजार अटल टिंकरिंग लेप्स बनाये हैं भासा समंधी बादाओं को हटाने के लिए भारत में AI-based language platform भाश्विनी का इस्तिमाल किया जा रहा है कि वेक्सिनेशन के लिए कोविन प्लेटफर्म बनाया गया है डिजिटल पब्लिक इंफ्रसेक्टर यानि इंडिया स्ट्रेक के माध्यम से पब्लिक सर्विस डिलिवरी को रिवलुशनराइज किया जा रहा है विवितता भारत के एक बहुत बड़ी ताकत है भारत में किसी समस्या का हल इस विवितता की कसोटी से निकल कर आता है इसलिए ये सॉलुशन्स विश्व के किसी भी कौने में आसानी से लागू हो सकते हैं इस संदर भारत में विक्सित इन सभी प्रेट्फॉर्म्स को ब्रिक्स पार्टर्स के साथ साजा करने में हमें खुशी होगी मेरा तूसरा सुजाव है कि एक दूसरे की की ताकतों की पहचान करने के लिए हम मिलकर स्कील मेपिंग पर कर सकते हैं इसके माध्यम से हम विकास यात्रा में एक दूसरे के पूरक बन सकते हैं मेरा चौता सुजाव है बीग कैट्स के सबन में बिक्स के पांचों देशों में बड़ी संख्या में वीविन प्रजात्यों के बीग कैट्स पाए जाते हैं कि इंट्रनेश्ट्न अलाइंस के अंतरगत हम इनके समरक्षन के लिए साजह प्रयास कर सकते हैं मेरा पांचवा सुझाव है ट्रेडिश्टनल मेडिसिन को लेकर हम सभी देशों में ट्रेडिश्टनल मेडिसिन का इको सिस्टिम है क्या हम मिलकर ट्रेडिश्टनल मेडिसिन की रिपोजेटरी बना सकते हैं देखती रहिए डीबी भारती समचार नजर हर खबर पर